स्वागत है दोस्तों आपका हंड्रेड डेज़ के इस Communication चैलेंज में। जैसे कि आप लोग को पता ही होगा कि आज दूसरा दिन है। अगर आपने पहला वीडियो नहीं देखा तो चैनल पर जाके देख सकते हैं। तो आज मैं बात करूंगा motivation की। घबराइए मत, मैं motivation देने वाला नहीं हूं आप लोगों को, बस ये बताने वाला हूं कि motivation आखिर कितने तरह के होते हैं। तो चलिए बिना कोई देरी के चलते हैं, शुरुआत करते हैं। Motivation तीन तरह के होते हैं। नंबर वन, Pleasure या Reward. ये सबसे weak motivation होता है। इस motivation का इस्तेमाल हम लोगों पर जब हम लोग बच्चे थे तब किया जाता था, या फिर बच्चों पर अक्सर किया जाता है। जैसे किसी चीज़ को लाना हो, कोई काम करवाना हो, तो बच्चों को लालच दिया जाता है कि जाओ ये काम करो, फलाना काम करो और तुम्हें ये फलाना इनाम मिलेगा। या फिर किसी एग्ज़ाम्स में ज़्यादा नंबर लाना हो या फिर एक सर्टेन अमाउंट का मार्क्स चाहिए, तब ये motivation काम आता है। क्योंकि गार्जियन लोग बोलते हैं कि ये अगर इतना मार्क्स लेके आओगे तो उसका ये प्राइस होगा, ये इनाम मिलेगा। तो ये सबसे weak motivation होता है, ये इतना काम नहीं करता। दूसरे तरह का motivation, पेन और फियर, ये थोड़ा strong motivation होता है। इसमें अक्सर इंसान बहुत ज़्यादा काम करने लगता है। इस motivation का इस्तेमाल भी हम लोग अक्सर करते हैं जब फॉर एग्ज़ाम्पल हमारा एग्ज़ाम आने वाला रहता है और हम लोगों को टाइम बहुत कम बचा रहता है, तब ये motivation काम आता है। क्योंकि डर लगा हुआ रहता है कि अगर मार्क्स कम आए तो घर वाले क्या बोलेंगे या फिर हमारा समाज क्या बोलेगा। तब उस वक्त हम जो पढ़ाई करते हैं वो बाकी टाइम के छः मंथ के पढ़ाई के बराबर होता है। ये motivation उस वक्त भी काम आ, काम आता है जब हमारी जान खतरे में होती है, हम लोग कहीं फंस गए या फिर किसी ख़तरे में आ गए, डेंजर में आ गए, तब ये motivation काम में आता है। तो इस motivation का इस्तेमाल हम लोग कर सकते हैं अपने दिमाग को ट्रिक करके, अपने दिमाग को खूब डराइए कि अगर मैं ये गोल अचीव नहीं कर सका तो फिर मेरे साथ ऐसा होगा वैसा होगा। अगर आपने अपने माइंड को ट्रिक कर दिया इस motivation के लिए तो आप फिर खूब सारी चीज़ें अचीव कर सकते हो। अब चलते हैं तीसरे नंबर पर। तीसरे तरह का motivation, ये सबसे strong motivation होता है और रियल motivation होता है। ये होता है Internal motivation. Internal motivation कैसे आता है? जब आप कोई भी काम करते हो और आपको अपना वाई पता चल जाता है, मतलब उस काम को करने का कारण पता चल जाता है, तब ये रियल motivation आता है। वो कारण कहाँ से आता है ये तो आपको खुद ढूंढना पड़ेगा।
और जो इंसान ये कारण ढूंढ लेता है, दुनिया के जितने भी सक्सेसफुल लोग हैं वो लोग ये इस कारण को ढूंढ लेते हैं, इसलिए वो लोग हमेशा twenty four by seven motivated रहते हैं। ये motivation उस वक्त भी आता है जब कोई भरे महफिल में हमारी बेइज्जती कर देता है, इंसल्ट कर देता है, या फिर कोई हमें चैलेंज करता है, ललकारता है। दोस्तों, ये तो आपने जान लिया कि कितने तरह के motivation होता है, बट जानने से कुछ नहीं होता है, आपको इसे अपनी लाइफ में अप्लाई करना होगा अपने हिसाब से, अपने सलीके से। तो दोस्तों, मैंने तो आपको बता दिया, अब इस्तेमाल करना आपका काम है। अपनी लाइफ में इसे अप्लाई कीजिए, यूज़ कीजिए ताकि आप ग्रो हो सकें। और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। अपनी लाइफ में इसे अप्लाई कीजिए, यूज़ कीजिए ताकि आप ग्रो हो सकें। और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं भी ग्रो कर सकूं। आज के लिए इतना ही। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए थैंक यू सो मच।